इस वीडियो में हम जानेंगे कि message ka notification band kaise किया जाता है। तो अगर आपके भी मोबाइल के लॉक स्क्रीन पर यहाँ पर ऊपर से जो स्लाइडर नीचे किया जाता है, यहाँ पर आपको मैसेज से बहुत सारा notification आता रहता है। जब भी आपके मोबाइल में कोई मैसेज आता है तो उसका notification आपके मोबाइल की स्क्रीन पर यहाँ पर आता है। तो आप अपने मोबाइल में मैसेज को notification को बंद कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे mobile mein message से बहुत सारा notification है जो कि मेरे मोबाइल में आया हुआ है। तो हम इसे बंद कैसे कर सकते हैं? तो मैसेज के notification को बंद करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का जो सेटिंग्स है, आपको सेटिंग्स में आना है। और सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे ऐप्स का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको ऐप्स मिलेगा या ऐप मैनेजमेंट मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और ऐप्स में या ऐप मैनेजमेंट में आने के बाद आपके मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल होते हैं यहाँ पर आपको सभी मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको मैसेज को ढूंढ लेना है, नहीं तो आपको ऊपर जो सर्च बार है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मैसेज टाइप करना है, M E double S message type कीजिएगा तो यहाँ पर आपको मैसेज मिल जाएगा। तो आपको मैसेज पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशंस पर क्लिक करना है। notification में आने के बाद यहाँ पर आपको ऑल message notification ये आपके मोबाइल में ऑन होगा। या ऑन रहेगा तो जब भी आपके मोबाइल में कोई भी मैसेज आएगा तो उसका notification आपके मोबाइल की स्क्रीन पर आएगा। तो यहाँ से आपको इसे ऑल message notification को ऑफ कर देना है। ऑफ कर देने के बाद आपके मोबाइल में कोई भी मैसेज आएगा तो आपके मोबाइल की स्क्रीन पर, यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर उसका notification नहीं आएगा, बल्कि आपके मैसेज में आपका मैसेज आएगा। तो इस तरह से आप अपने mobile mein message के notification को बड़ी आसानी से बंद कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।